कि वह अई है टेज फेंट आज अब हम से इसे पीसी में ग्राफिक कार्ड कैसे इस्टाल करते हैं तो मेरे पास यह ग्राफिक कार्ड़ है एंवीडिया का जिसे हम इसी में लगाएंगे तो आई अपन देखते हैं इसे कैसे यूज करते हैं कि सबसे पहले इसका पैनल खोलने के बार अपने मदर बोड में देखें पेसी इसलोड कहां पर है तो यह है रहा हमारा पेसी इसलोड जिसमें हमें यह इसे थोड़ा ध्यान से लगाएं कि इसको इस तरह से लगाएं यह यह जो वीजय पोट है वो इसके बाहर जाएगा तो ध्यान से लगाएं देखें इस तरह से कि अध्या सही से मिला लें लगाएं है यह देखें और यह आपका लगाएं जबाने गवाज स्टाइट अब देखने लिए लिए इस पहले जो यह मोनिटर का जो यह जी एपेट यह ग्राफिक के अ इसमाल अपके इसस्ट में आपको एक और यसान कि में आपका ग्राफिक नहीं होगा कि मैं서ाफ यह स्कृट प्रवाल हो गया है तो तो मैंसे आराम से लगा लेंगे लिए लगा लिया इसको तो अच्छे टाइड करने आप अपना पावर केवल लगा लिए पावर केवल लगाने के बाद इसको बैटन से चालू करें चालू करने के बाद देखें आप पर डेस्टल आ रहा है कि नहीं कि देखें हमारे डेस्ट से आ चुका है तो इसका कीबूड है कि एक स्टू से इसे रन करने यह बहुत ही पराना पीसी है जो कि जिसमें मैंने एक एंवीडिया का ग्राफिक काड इंस्टॉल करके आपको बताया है यह बहुत ही आसान तरीका है ग्राफिक काड लगाने का सिस्टम में अब कि विंड़ो मेरा चालू हो रहा है अब देखें मेरा विंड़ो चालू हो गया अब इसमें देखें आप इसकी माइ कंप्यूटर की प्रॉपर्टी में जाएं कि डिवाइस मेनेजर में जाएं कि देखिए कि मेरा ड्राइवर इंस्टॉल हो गया है और अगर आप लोगों को लगे कि आपके यहां पर चेक करने वेले अगर आपके सिस्टम में इंस्टॉल अगर ड्राइवर नहीं हुआ तो कोई दिख करने आप अपना क्रॉम खोले कि क्रॉम खोलने के बाद ड्राइवर पैक स्टॉलिशन डाले ड्राइवर पैक आपको देखेगा यहां देख लिए ओपन करने का पीसी आई बस एन्वीडिया जीफोर्स एट फोर्स डवल जीटो जीएस और यह आपका यह वा आपके सारे ड्राइवर दे लेगा तो इतनी आसानी से आप अपने कंप्यूटर में ग्राफिक काड़ इंस्टॉल कर सकते हैं कि यह वीडियो करें लाइक करें अगर आपको पसंद आई हो तो और इस वीडियो में आज इतना ही धन्यवाद